जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि tds को कैसे रिफंड ले itr फाइल करके। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए हम लोग गूगल को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद अभी इसमें आपको टाइप करना होगा itr, उसके बाद आपको इंटर करना है। इंटर करने के बाद अभी आपको टॉप में दिख रहा होगा income tax डिपार्टमेंट होम, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करके आगे बढ़ना है। अभी आपका income tax का मेन पोर्टल ओपन हो गया। होने के बाद राइट हैंड साइड में टॉप में आपको दो ऑप्शन दिख रहा होगा, एक लॉगिन है, एक रजिस्टर है। तो रजिस्टर, रजिस्टर के ऊपर मैंने एक फुल वीडियो बना रखा है और उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा, तो लिंक पे क्लिक करके पूरा अपना प्रोसेस देख लीजिएगा। देखने के बाद आप रजिस्टर कर लीजिए, उसके बाद आप दोबारा आके लॉगिन कीजिएगा। फिलहाल हमारे पास लॉगिन id है तो मैं लॉगिन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करके आगे बढ़ जाऊंगा।
अभी आपको यहाँ पर अपना Pan card नंबर डालना है। डालने के बाद कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है, क्लिक करके आगे बढ़ जाना है।
अभी यहाँ आपको बॉक्स के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे आपको अपना password को फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद नीचे कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। अभी आपको टॉप में बहुत सारा ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको दिख रहा होगा dashboard, e-filing, authorise partner, इस तरह बहुत सारा ऑप्शन दिख रहा होगा। लेकिन आपको e-filing जो ऑप्शन दिख रहा है उसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे में आपको income tax रिटर्न्स दिख रहा है, उसके ऊपर आपको जाना है। जाने के बाद आपको राइट हैंड साइड में फाइल income tax रिटर्न, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। आगे बढ़ने के बाद अभी यहाँ पर आपको असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करना है। कौन सा असेसमेंट ईयर आपका, तो यहाँ पर 23-24 असेसमेंट ईयर आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर ऑफलाइन और online दिया हुआ, तो आपको online चूज करना है, सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। अभी यहाँ पर आपको फर्स्ट बार आप आओगे तो यहाँ पर स्टार्ट न्यू फाइलिंग के ऊपर क्लिक करना होगा। हालांकि मैंने कुछ फॉर्म करके रखा है तो इसलिए रिज्यूम दिखा रहा है यहाँ पर। अगर फर्स्ट बार आप आइएगा तो आपको start now, start new filing के ऊपर क्लिक करके आगे बढ़ना है। तो मैं इसको रिज्यूम करता हूँ, रिज्यूम करके आगे बढ़ जाता हूँ। अभी इस तरह का आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। होने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पांच ऑप्शन दिया हुआ है। एक पर्सनल इन्फॉर्मेशन, ग्रॉस टोटल दिखा हुआ है, फिर टोटल deduction, tax पेड और tax लायबिलिटी। ये पांच ऑप्शन है। पांचों को मैंने फिलअप करके ऑलरेडी रखा हुआ है। तो पहले आपको, अ, पर्सनल इन्फॉर्मेशन के ऊपर जाना है। जाने के बाद उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन को पूरा चेक करना है कि आपने जो फिलअप किया वो सही है या गलत है। यहाँ पर आपको अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन को चेक कर लेना है। चेक करने के बाद आप स्क्रॉल करके आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद अभी एक आपको दिख रहा है नेचर ऑफ एम्प्लॉय, तो आप जिस नेचर में फॉल करते हैं उस नेचर को सिलेक्ट करना, सिलेक्ट करके स्क्रॉल करके नीचे आना है। तो हालांकि आप प्राइवेट कंपनी में काम करते हो तो आपको अदर सेलेक्ट करना होगा। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय वाला आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करके आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आप जो tax, अ, itr फाइल कर रहे हैं वो क्या न्यू रिज्यूम में भरना चाहते हैं या ओल्ड रिज्यूम में। तो फिलहाल मैं deduction लेने के लिए, लेने के लिए मैं ओल्ड में फिलअप करूँगा। उसके बाद आपको बैंक में यहाँ पर सिलेक्ट फॉर रिफंड, आपको जो, अ, रिफंड लेना है या नहीं लेना है फिर भी आपको रिफंड के ऊपर आपको क्लिक करके रखना है। उसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। हालांकि बैंक को वैलिडेट भी कर लेना है, आपको करने कर लेना है पहले। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको कंफर्म, अ, के ऊपर क्लिक करना है, क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। फाइव ऑप्शन में से पहला आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन कंप्लीट हो गया। सेकेंड है आपका ग्रॉस टोटल income.
उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करके अंदर जाना है। अंदर में आपका जितना भी ग्रॉस income है उसको फिलअप करना है। फिलअप करके फिर सबमिट करना है। तो चलिए हम लोग ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद income फ्रॉम सैलरी, पहले मेरा सैलरी से जो income है मैं वो फिलअप कर देता हूँ। आपको ग्रॉस सैलरी दिख रहा होगा छः लाख सत्रह हज़ार इक्यावन रुपया। तो ये जो मेरा income है, मेरा फॉर्म सिक्सटीन में ग्रॉस सैलरी जो है वही मैं अमाउंट यहाँ पर फिलअप किया हूँ, कोई एक्स्ट्रा अमाउंट मैंने फिलअप नहीं किया है। उसके बाद नीचे जब आओगे तो आप देख रहे हो नेट सैलरी में छः लाख सत्रह हज़ार इक्यावन रुपया है। उसके बाद स्टैंडर्ड deduction दिख रहा होगा पचास हज़ार जो कि गवर्नमेंट की तरफ से मिलता है। उसके बाद प्रोफेशनल tax है जो कि मेरा एक हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपया कटा हुआ, दोनों जोड़कर मेरा पाँच fifty one thousand five hundred eighty rupees का deduction मिल जाएगा। तो छः लाख सत्रह में से मेरा इक्यावन हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये चला जाएगा। तो अभी बचेगा नेट income, नेट income मेरा बच गया पाँच लाख पैंसठ हज़ार चार सौ इकहत्तर रुपया। उसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आना, इसको सेव कर लेना क्योंकि ये मेरा काम कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट ऑप्शन में जाते हैं कि उसको फिलअप करते हैं। अभी अपना स्टेप्स करके आगे बढ़ जाना। आगे बढ़ने के बाद अभी आपको दिख रहा होगा income फ्रॉम सैलरी, पूरा ग्रॉस सैलरी आपको दिख रहा होगा छः लाख सत्रह हज़ार इक्यावन रुपया। उसके बाद मेरा जो deduction है fifty one thousand five hundred eighty rupees rupees दिख रहा है और अभी टोटल income मेरा पाँच लाख पैंसठ हज़ार चार सौ इकहत्तर रुपया बच रहा है। तो ये सारा मेरा income का कंप्लीट हो गया। सेकेंड ऑप्शन है आपका income from property, house property. तो अगर आपको आपको हाउस प्रॉपर्टी से income है तो यहाँ पर ऐड करना है और डिस्क्राइब कर देना है। थर्ड ऑप्शन है आपका income फ्रॉम अदर सोर्स। तो income फ्रॉम अदर सोर्स से मेरा ऑप्शन आया हुआ है कि इंटरेस्ट फ्रॉम सेविंग अकाउंट, जो मेरा इंटरेस्ट अर्न हुआ सेविंग अकाउंट से आया हुआ है और कुछ इंटरेस्ट मेरा फिक्स डिपॉजिट जो किया हुआ था उससे आया हुआ। ये सारा जो अमाउंट दिख रहा है आपको फॉर्म सिक्सटीन में मेरा मेंशन किया हुआ, वही चीज़ मैं डाल रहा हूँ, कोई एक्स्ट्रा अपने तरफ से इसमें नहीं डाल रहा हूँ। इस चीज़ को डालना है यहाँ पर, डाल के एक सौ पैंतालीस रुपया ये मेरा फॉर्म सिक्सटीन में दिख रहा, मैं यहाँ पर डाल दिया, मेरा income में ऐड हो जाएगा। हालांकि जो इंटरेस्ट अमाउंट है, इंटरेस्ट फ्रॉम सेविंग अकाउंट से मैं उसको deduction बाद में ले लूँगा ए टी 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 के अंदर में। उसके बाद एग्जाम्पशन है तो ठीक है, उसको कंफर्म करना है। कंफर्म करने के बाद आपका फर्स्ट सेकंड हो गया, थर्ड आ गया टोटल deduction. पहला आपका deduction में जो जो आप deduction लेना चाहते हैं और जो आपके पास रीजनेबल deduction है तो उसको आपको यस करना है, अदरवाइज आपको नो करना, नो करके आगे बढ़ते जाना है, स्क्रॉल करके नीचे आना है। इसमें अभी नीचे में जब आओगे तो यहाँ पर एटी सी है, एटी सी में आपका पी एफ आ गया, प्रोविडेंट फंड आ जाता है, एल आई सी आ जाता है, ये सब मिलाकर आपको डेढ़ लाख का छूट रहता है यहाँ पर। तो मेरा इसमें कुछ deduction लेना है तो मैं इसको यस कर दिया। अभी यहाँ पर थर्टी सेवन का अमाउंट दिख रहा होगा, इसमें मेरा पी एफ है और कुछ एल आई सी अमाउंट दोनों मिलाकर मेरा अमाउंट डाला हुआ है। A T T, A T C C का मेरा कुछ नहीं है यहाँ पर। उसके बाद नीचे में आपको दिख रहा है ए टी डी, इसमें ए टी डी में क्या है कि मेडिकल एक्सपेंस में जो कोई खर्चा होता है तो मुझे उसका deduction मिल जाता है, तो मैं ए टी डी में कुछ deduction लेने वाला हूँ। उसके बाद आपका ए टी ई है, इसमें मेरे कुछ नहीं लेना है मेरे को deduction. उसके बाद ए टी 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 ए है जो interest from saving bank account से आता है, उसका मुझे लेना है deduction, जो कि मैंने income ऑलरेडी दिखा रखा था। इसको भी आपको नो कर देना। उसके बाद स्किप क्वेश्चन के ऊपर क्लिक करके आगे बढ़ना है। अभी यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ए टी सी में मैंने thirty seven thousand two four four का deduction ले लिया। उसके बाद नीचे में आप दिख रहा होगा A T D, A T D में मैंने पचास हज़ार का deduction मिलता है, मैंने पचास हज़ार का deduction ले लिया, क्योंकि हमारे घर में एक सीनियर सिटीजन है, उनका मैं मेडिकल एक्सपेंस करता हूँ तो उसका मैंने deduction पूरा ले लिया।
उसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। उसके बाद हमको नेक्स्ट जो deduction लेना है ए टी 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 ए, जो इंटरेस्ट हमने दिखा रखा था और फिक्स डिपॉजिट का दोनों मिलाकर मैंने अठारह हज़ार एक सौ पैंतालीस रुपया दिखा रहा, जहाँ पर मेरा सेविंग अकाउंट का इंटरेस्ट है चौदह सौ उनासी रुपया, मैं उसको यहाँ पर ले रखा है। तो मेरा टोटल deduction हो गया eighty seven two four four. इसको कंफर्म कर देना, कंफर्म करके आगे बढ़ना है। अभी यहाँ पर फर्स्ट सेकंड थर्ड हो गया। अभी हमको tax पेड के ऊपर क्लिक करना, देखना मुझे tax कितना मेरे ऊपर आ रहा। तो अभी यहाँ पर tax मेरा टोटल पेड ऑलरेडी हो चुका है TDS के थ्रू तेईस हज़ार दो सौ बीस रुपया। तो यहाँ पर नीचे में एक आपको ऑप्शन दिख रहा है शो डिटेल्स, उसको जब ऊपर क्लिक करोगे तो आपको पूरा डिटेल्स में डिटेल्स मिल जाएगा कि ये जो आपका tax कटा हुआ किस जगह से कटा हुआ है और किसने काटा है, उनका नाम दे रखा है और उनका Pan card नंबर भी दे रखा है। स्क्रॉल करके आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद एक कन्फर्म बटन के ऊपर क्लिक करना है, क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। ये आपका फर्स्ट सेकंड थर्ड लास्ट में आपको बच गया टोटल tax लायबिलिटी, तो उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करके देखना है कि आपका लायबिलिटी क्या बनता है। तो ग्रॉस income मेरा आपको दिख रहा होगा, उसमें से टोटल deduction मैंने eighty seven two four four का ले लिया, तो टोटल मेरा income हो गया four lakh ninety six thousand आपको दिख रहा होगा। जबकि आप जब भी पाँच लाख तक income आपका रहता है तो आपको बारह हज़ार पाँच सौ का tax लगता है, जो कि वो आपको छूट हो जाता है, मतलब एग्जेम्प्ट हो जाता है, रिवेट हो जाता है। तो हमारा tax लग रहा था बारह हज़ार तीन सौ उन्नीस रुपया, जो कि एट्टी सेवन, एट्टी सेवन के अंदर मेरा जो एग्जेम्प्ट हो गया। अब स्क्रॉल करके नीचे आना, नीचे आने के बाद आपको कंफर्म कर देना, कंफर्म करके आगे बढ़ जाना है। मेरा पांच जो ऑप्शन था, पांचों ऑप्शन को हमने क्या किया, फिलअप सिंगल बारी बारी से फिलअप कर दिया। फिलअप करके इसको सबमिट करना है। तो अब स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको ऑप्शन प्रोसीड के ऊपर आपको क्लिक करना है, क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। आपको दिख रहा होगा you are eligible for a refund of rupees twenty three thousand two hundred twenty rupees का, मतलब हमारा जो TDS काटा हुआ था तेईस हज़ार दो सौ बीस रुपये का, वो पूरा का पूरा रिफंड होने वाला। हालांकि आपको मैं दिखा दिया कि एक भी जो मेरा deduction था गलत नहीं है। हमने पीएफ का अमाउंट डाल रखा है, एलआईसी का अमाउंट डाल रखा है, और जो मेडिकल एक्सपेंस के लिए, मेडिकल के लिए, मेडिकल में जो एक्सपेंस करता हूँ पूरा ईयर में, मैंने उसमें ढाई से तीन लाख रुपये एक्सपेंस करता हूँ। हालांकि मैंने पचास हज़ार का deduction मुझे मिलेगा, तो मैं पचास हज़ार का deduction ले लिया। उसके बाद नीचे में आपको दिख रहा है रिफंड अमाउंट तेईस हज़ार दो सौ बीस रुपया। उसके बाद आपको नीचे आना, उसके बाद आपको प्रीव्यू रिटर्न के ऊपर क्लिक करना। प्रीव्यू रिटर्न मतलब आपको एक बार देख लेना कि आपने क्या फिलअप किया है, अगर कोई चेंज करना तो चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको टिक करना है, टिक करके नीचे अपना नाम नंबर देख लेना। उसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आना। नीचे आने के बाद आपको प्रीव्यू एंड सबमिट बटन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करके एक बार आप पूरा गो थ्रू कर लेना है कि आपको जो फिलअप किया है क्या सही है गलत है। अगर चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको प्रोसीड टू वैलिडेशन करना है। यहाँ पर वैलिडेशन मेरा सक्सेसफुल हो गया। उसके बाद प्रोसीड टू वैलिडेशन वेरिफिकेशन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अभी यहाँ पर ओटीपी के थ्रू पूछा जाएगा। तो अगर आपका आधार से मोबाइल नंबर लिंक है तो आप आधार वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे उसके बाद आपको प्रोसीड करके आगे बढ़ना है। यहाँ पर भी आपको आधार वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है, करके आगे बढ़ना है। तो सिलेक्ट करना, सिलेक्ट करने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद नीचे कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अभी यहाँ पर आपसे पूछा जाए कि आधार पे, तो इसको I agree के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे में ऑप्शन जो दिया हुआ है जनरेट आधार ओटीपी, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो इसको टिक कर लेते हैं। टिक करने के बाद अभी यहाँ पर आपको जनरेट आधार ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है, तो आपका ओटीपी जनरेट हो जाएगा। तो ओटीपी आपके मोबाइल पर जाएगा। ओटीपी को यहाँ पर फिलअप कर देना। फिलअप करने के बाद नीचे वैलिडेट कर देना है आपको। तो ओटीपी हमने फिलअप कर दिया। फिलअप करने के बाद यहाँ पर हम अब वैलिडेट कर देते हैं। वैलिडेट करने के बाद अभी आपसे यह पूछा जाएगा कि कंफर्म करना है नहीं करना। अगर अभी भी कंफर्म नहीं करना है तो कैंसिल कर सकते हैं। हालांकि मेरा केस है कि मेरा सारा सही सही है, तो मैं इसको सबमिट कर देता हूँ। सबमिट करके आगे बढ़ जाता हूँ। अभी आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि हमारा जो itr था वो सक्सेसफुल सबमिट हो चुका है। तो और आपको साइड में एक दिख रहा है डाउनलोड रिसिप्ट, उसके ऊपर क्लिक करके आपको रिसिप्ट को डाउनलोड कर लेना है। आपको वन वीक के बाद आपको tds अमाउंट को ट्रैक करना है कि आपका income tax डिपार्टमेंट की तरफ से tds अमाउंट प्रोसीड हुआ या नहीं हुआ। तो मैं उसके ऊपर एक वीडियो बना रहा हूँ, बनाकर इंस्टाग्राम पे अपलोड कर दूंगा, तो आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा मेरा इंस्टाग्राम id. अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाना ना भूले ताकि इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपसे मिस हो जाए।